दोस्तों आपने hypnotize का नाम तो सुना होगा और ये कितना strong हो सकता है आपको movie देखकर पता चल जाएगा इस movie में भर भर के suspense दिखाया गया है movie का नाम है hypnotic जो 2023 में release हुई है तो end तक बने रहें और movie का मजा लें movie की शुरुआत में हम detective Danny Rootky को देखते हैं ये इस समय एक therapist के पास बैठी है वो इसे hypnotize करके पूछती है कि तुमने last बार अपनी बेटी को कहा देखा Danny बताता है कि वो पार्क में खेल रही थी मेरा थोड़ा सा ध्यान भटका और वो मेरी आखों के सामने से गायब हो गई मैंने उसे बहुत ढूडा लेकिन वो नहीं मिली कोई उसे मेरी आखों के सामने से ही अगवा करके ले गया तभी Danny के पास उसके साथी निक्स का मैसी जाता है और वो उसे अपनी duty के लिए बलाता है फिर जब Danny लिफ्ट में जाता है बस यही बात सोच सोच के Danny का दिमाग अक्सर खराब रहता था फिर वो उस बिल्डिंग के बाहर आता है जहां उसका साथी निक्स उसे लेने आया था वो बताता है कि हमें एक अंजान कॉल आई थी उसने हमें बताया कि दा बैंक ओफ आश्टीन में आज रोबरी होने वाली है और चोरो का लक्ष है लोकर नमबर 23 चुराना है निक्स बताता है कि बैंक ओफ आश्टीन की दूसरी शाखाओं में भी चोरी हुई है वे कोई पैसा नहीं चुराते सिर्फ और सिर्फ लोकर नमबर 23 ही चुराते हैं डैनी का भी लोकर उसी बैंक में था अब वे दोनों अपनी पूरी टीम के साथ बैंक के बाहर घात लगाकर बैठ जाते हैं ताकि चोरों को पकड़ सके तब ही वहाँ पर एक आदमी आकर बैंच पर बैठ जाता है फिर एक लेडी फोन पर बात करती करती वहाँ बैठ जाती है डैल नाम का ये आदमी उसे हिपनोटाइज कर लेता है और कहता है कि आज जान लेवा गर्मी है फिर वो बाहर खड़े गार्ड्स को भी कुछ कहता है और वहाँ से चला जाता है डैनी बिना समय को आई अपनी वैन से बाहर आ जाता है और भाग कर बैंक में चला जाता है निक उसे रोकता है कि ऐसा मत करो डैनी बैंक मेनेजर को कहता है कि मुझे मेरा लोकर खोलना है वो लेडी जिसे डेल ने हिपनोटाइज किया था उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे आज सच में बहुत गर्मी है और वो अपने पूरे कपड़े उतारने लगती है उसके चकर में एक्सिडेंट भी हो जाता है उधर डेनी लोकर में जाता है तो मैनेजर कहता है कि मैं अपनी चावियां ओफिस में भोलाया अभी लेकर आता हूँ लेकिन उसकी चावियां तो डेनी ने चुरा ली थी उसके जाने के बाद डेनी लोकर नमबर 23 खोलता है और उसके अंदर से उसे अपनी बेटी मीनी की तस्वीर मिलती है डैल बैंक के एक करमचारी को हिपनोटाइस करके लोकर निकालने के लिए भेजता है वो डैनी के रोकने पर भी नहीं रुकती इतने में वहाँ पर हिपनोटाइस किये हुए गार्ड्स आ जाते हैं और डैनी के उपर फायर कर देते हैं फिर वो लेडी बोक्स लेकर एक ट्रक में बैट जाती है उस समय निक और उसके साथी एक्सिडेंट वाली जगा पर व्यास थे लेकिन वो ट्रक भी पलट जाता है फिर डैल उसके अंदर से बोक्स लेता है और बॉंब लगा कर उस ट्रक को उड़ा देता है लेकिन डैनी डैल का पीछा करता है उसके बाकी सभी साथी भी वहाँ आ जाते हैं वे सब भाग कर छत के उपर चले जाते हैं डैल डैनी के दो साथियों को हिपनोटाइस कर देता है और वे डैनी पर ही गंतान देते हैं डैनी पूछता है कि मेरी बेटी कहा है डैल कहता है कि ये फोटो मुझे देदो फिर डैल के आदेश पर वे दोनों डिटेक्टिव एक दुसरे को गोली मार देते हैं और डैल छट से नीचे कूट जाता है जब डैनी नीचे देखता है तो वहाँ पर कोई भी नहीं था फिर डैनी निक से पूछता है कि उसके लोकर में मेरी बेटी की तस्वीर कैसे आई निक कहता है कि तुम फेमस डिटेक्टिव हो मुझे लगता है कि कोई तुम्हारे साथ खिलवार कर रहा है शायद अपने ही लोग उसके साथ मिले हो फिर रात को निक डैनी के पास फोन करके बताता है कि मुझे पता चल गया है कि वो बैंक रोबरी वाली नियूज हमें किस ने दी थी उस लेडी का नाम डैना क्रूज है फिर डैनी उसकी शोप पर जाता है उस समय वो किसी पहलवान का ट्रीटमेंट कर रही थी डैनी कहता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है डैना उस बोडी बिल्डर को हिपनोटाइस कर लेती है और डैनी को बताती है कि तुम्हारे जाने तक वो बाहर ही रुकेगा डैनी पूशता है कि तुम्हें उस रोबरी के बारे में कैसे पता चला डैना पूशती है क्या तुम्हें उस रोबरी में किसी को गिरफतार किया है डैनी मना कर देता है फिर डैना कहती है कि तुम्हें यहां से जुरत है अभी की अभी यहां से निकलो बाहर डेल आकर उस बोडी बिल्डर को हिपनोटाइज कर लेता है फिर वो अपनी बाईक को लेकर उस दुकान के अंदर गुसा देता है और खुद की जान ले लेता है फिर डैनी डैना को एक बंद पड़े पुली स्टेशन में लेकर जाता है जिसे आज कल वे पर्सनल यूज करते हैं डैनी पूछते है यहाँ चल क्या रहा है समझाओगी डैना कहती है कि वो आदमी हिपनोटाइज कर देता है वहाँ बैंक में जो कुछ भी हुआ वे उसके साथ मिले हुए नहीं थे बलकि उन सब को हिपनोटाइज किया गया था हिपनोटाइज में हमारी खुद की सोच खतम हो जाती है और हम हिपनोटाइज करने वाले का ही कहना मानने लगते है उस समय हमें चीजे नॉर्मल नहीं दिखती मैं भी हिपनोटाइज कर लेती हूँ निक कहता है कि मुझे करके दिखाओ, फिर वो निक को बैठने के लिए कैदी है, और निक उसका कहना मान लेता है, वो कहती है कि तुम एक कैदी हो, फिर निक कैदियों जैसे रोने लगता है, फिर डाइना कहती है कि निक तुम्हें ताजी हवा की जुरुत है, और निक बाहर तैना कहती है कि मैंने तुम पर भी ये जदू अजमाया था लेकिन इसने तुम पर काम नहीं किया उस समय डैल निक को हिपनोटाइज कर लेता है डैना बताती है कि कुछ साल पहले एक डिवीजन बना था इसे अमरीकी सरकार द्वारा रन किया जाता था इसमें हम जैसे हिपनोटाइस करने वाले लोग शामिल थे आम तोर पर सरकार खुद के फायदे के लिए इसका इस्तमाल कर दे थी डैनी कहता है कि मुझे डैल के बारे में बताओ डैना कहती है कि वो लेजंड है हिपनोटाइस के मामले में उससे शक्ति शाली कोई भी नहीं हम तो उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं है डैल को अपनी शक्तियों का अहंकार हो गया था और उसने डिवीजन पर कबजा करने की कोशिश की फिर सरकार ने उसे रद कर दिया डैल अपने इलावा सभी हिपनोटाइस करने वालों को खतम करना चाता था और मेरा यकीन करो उसे पकड़ना नामुम्किन है इतने में वहां लाइट बंद हो जाती है वहां निक्स आया था डैना बताती है कि डैल ने इसको हिपनोटाइस कर लिया है और मैं इतनी शक्ती चाली नहीं हूँ कि उसके हिपनोटाइस को काट सकूँ डैनी उसे रुकने के लिए कहता है और जब वो नहीं रुकता तो डैनी उसके पाउं में गोली मार देता है लेकिन वो किसी भी तरीके से डैना को मारना चाता था डैनी उसे हतकड़ी लगाकर सलाखों के साथ बांदेता है लेकिन निक्स फिर भी नहीं रुकता और अपना हाथ तोडने की कोशिश करता है डैना को पता था कि ये रुकने वाला नहीं है इसलिए वो उसे शूट कर देती है अपने साथी की मौत पर डैनी को बहुत अफसौस होता है अब वे दोनों पुलिस से छुपते फिर रहे थे क्योंकि डैना की एक गलती के कारण वे मुझरिम बन गए थे वे एक रेस्टोरेंट में बैठे थे डैनी कहता है कि वो बैंक में मेरी बेटी की फोटो लेने आया था मुझे नहीं बता वो इसका क्या करेगा किसी ने तो इस फोटो को लोकर में रखाई होगा मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा लेकिन इतने में वहाँ पर एक पुलिस वाला आ जाता है वो दोनों को देखकर अपनी गन निकालने की कोशिश करता है लेकिन डैना उसे हिपनोटाइस कर लेती है फिर वो अपने साथियों को फोन करके बताता है कि मैंने उन दोनों को दक्षिन की तरफ जाते देखा है जब डैनी और डैना वहाँ से जाने लगते हैं और गाडियों के बीच छुपने की कोशिश करता है लेकिन डैनी उसका हर जगह पर छिपना मुश्किल कर देता है तबी डैनी को महसूस होता है कि डैनी ने शायद उसके ओपर हिपनोटाइस करने की कोशिश की है क्योंकि उसे सब कुछ अजीब दिखने लगा था इतने में वहाँ पर डैल और दो पुलिस वाले आ जाते हैं वे डैनी को मारने ही वाले थे कि वहाँ पर डैना आ जाती है इतने में डैल गाइब हो जाता है डाइना डैनी को अपने ट्रक में बिठा कर वहां से ले जाती है डाइना बताती है कि जब कोई आपके ओपर हिपनोटाइज करता है तो आपका मन खुद बेखुद वो काम करने के लिए त्यार हो जाता है जो हिपनोटिक चाता है लेकिन तुम्हारी बात अलग है तुम्हारे पास एक मांसिक ब्लोग है ये एक ऐसी तीजोरी है जिसके उपर ताला लगा है और कोई भी इससे आपके मन के उपर कंट्रोल नहीं कर पाता ये ब्लोग किसी चोट से भी आ सकता है फिर चाहे वो आपके दिमाग पर लगी हो या आपके दिल पर शायद आपकी बेटी ही आपका स्पोर्ट है मैं तो आपको हिपनोटाइज नहीं कर पाई लेकिन डेल जरूर कर सकता है फिर वे जेरेमी नाम के एक आदमी के पास जाते हैं उसी ने डैना को हिपनोटाइज करना सिखाया था फिर वे उसके पास जाते हैं और उससे कुछ जानकर या लेने की कोशिश करते है डैनी उसे अपनी बेटी के बारे में पूचता है और कहता है कि हमें अब तक इसका जवाब नहीं मिला कि मेरी बेटी की फोटो लोकर में क्या कर रही थी फिर डैल कहता है कि मुझे दिखाओ कौन है तुमारी बेटी लेकिन डैना उसे फोटो देने से इंकार कर देती है क्योंकि उसे शक हो गया था कि ये जेरेमी नहीं मिलकि डैल है फिर वो उन दोनों को मारने की कोशिश करता है लेकिन वे भाग जाते हैं अब की बार डैल ने पूरे शहर पर ही हिपनोटाइस कर दिया था अब हर कोई उन्हें पकड़ना चाता था फिर डैनी एक बाइकर को गिराता है और उसकी बाइक लेकर वहां से भागने की कोशिश करता है लेकिन वे अब ऐसे ट्रैक में फस चुगे थे कि उन्हें कहीं भी कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था सब जगह उट पटांग चीज़ें ही दिख रही थी लोग अभी भी इनके पीछे लगे थे अब इनके पास भागने के लिए कोई जगह नहीं थी तब ही पुलिस आकर लोगों को रोकती है और उनके बीच से डेल निकल कर बाहर आता है वो डैनी को हिपनोटाइज करने की कोशिश करता है लेकिन तब ही पुलिस वाले डेल को ही गन पॉइंट पर ले लेते है डैनी कहता है इट्स मी पुलिस वाले डेल को अपने साथ ले जाते है लेकिन डैनी को समझ में नहीं आ रहा था कि उसने ऐसा कैसे कर दिया जबकि वो तो कोई ऐसी कला जानता ही नहीं है फिर डैनी डैना को कहता है कि कोई तो होगा जो इस गुत्थी को सुलजा सके कि आखिर मेरे साथ हो क्या रहा है फिर डाइना उसे रिवर नाम के एक बंदे के पास लेकर जाती है जो पहले डाइना के ही साथ हिपनोटाइज सिखा करता था फिर वो बिल्लू कालिया उन दोनों को अपनी फ्रीज के अंदर बनी बेशमेट में ले जाता है ये बंदा हिपनोटिक के साथ साथ एक हैकर भी था रिवर के पूछने पर डाइना उसे बताती है कि डैल का उसकी बेटी के साथ कोई न कोई तो लेना देना है और अंजाने में डैनी ने डैल के उपर ही काबू पा लिया बस हमारी यही गुथी सुलजाने में हेल्प करो रिवर कहता है तो चलो पता करते हैं फिर वो डैनी की पूरी डिटेल्स खोलता है लेकिन वहाँ पर उसकी वाइफ का कोई डेटा नहीं था फिर डैनी उसे अपनी वाइफ का माईके का नाम बताता है और जब उसकी डिटेल खुलती है तो पता चलता है कि वो भी एक डिविजन एजेंट थी और वो भी लेवल फोर डैनी को विश्वास नहीं होता डैनी कहता है कि वो बचपन से मेरे साथ पड़ी है मुझे कैसे पता नहीं चला थोड़ी देर बाद डैना नहाने के लिए जाती है और उस समय डैनी अपने फैमली फोटो देख रहा था तभी एक अन्नोन कोलर की कोल आती है फोन पर डैल था और वो डैना को मारने के लिए कहता है डैनी कहता है भाड में जाओ और फोन कार देता है फिर वो डैना को आवाज लगाता है लेकिन गोर करता है कि टेबल से कैंची गयब है अब कैंची उसके हाथ में आ चुकी थी डैनी अब खुद के दिमाग से कंड्रोल खो रहा था उसे पता ही नहीं था कि वो अब क्या करने वाला है लेकिन उसकी कोशिश तो ये थी कि वो डैना को कुछ भी नहीं कहेगा डैना भी समझ जाती है कुछ तो गड़बड है फिर वो उसके हाथ से कैंची ले लेती है और फिर वे आपस में इंटिमेट हो जाते है आदी रात को डैल की आँख खुलती है अब वो खुद जाके बिलू कालिया के कंप्यूटर में चाक करता है और उसे पता चलता है कि उसकी वाइव का असली नाम डैना क्रूज है और ये वही है जो पिछले दो दिन से उसके साथ गोम रही है फिर वो अपने फोन के अंदर अपनी वाइव की फोटो देखता है उसमें भी डैना क्रूज ही थी फिर वो कंप्यूटर में अपनी बेटी का नाम डालता है और उसे पता चलता है कि उसकी बेटी के पास एक्स्ट्रीम हाइपोनेटिक एबिलिटी थी तबी वहाँ पर डैना आजाती है डैनी कहता है कि मेरी बेटी कहा है तुमने उसे कहां चुपा रखा है डैना कहती है मैंने नहीं तुमने उसे चुपाया है फिर डैनी को याद आता है कि डिवीजन वाले उसकी बेटी को एक्स्ट्रीम लेबल तक ट्रेंड करना चाहते थे और वो नहीं जाता था क्योंकि वो सिर्फ एक छोटी बच्ची थी इसलिए उसने ही अपनी बेटी को गायब कर दिया डैनी समझ गया था कि उसके साथ अब तक जो भी हो रहा था वो सब एक धोखा था हकीकत में तो वो डिवीजन के मेंबर से घिरा हुआ था आज तक उसने जिसको भी देखा सब इनी के मेंबर थे उसका दोस्त निक्स, बैंक की करमचारी या उसके साथ काम करने वाले सब इनी के मेंबर थे जब डैनी ने अपनी बेटी को चुपाया तो उसे पता था कि ये लोग हिपनोटाइस करके उससे उसकी बेटी का एड्रेस उगलवा लेंगे इसलिए उसने अपने मन को ऐसा लोग लगाया कि कोई और तो क्या उसे खुद भी याद नहीं था कि उसकी बेटी कहा है तबी वहाँ पर डैला जाता है वो बताता है कि हम पिछले चार साल से बार-बार यही कहानी दोहरा रहे है कि शाय तुम्हें कुछ याद आ जाए और तुम बता दो कि मीनी कहा है मैं तुम्हारी बेटी को हम सबसे उचे लेवल की ट्रेनिंग दूँगा लेकिन डैनी वहाँ से बाहर जाने लगता है बाहर जाकर उसे हर उस जगह का सैटप दिखता है जहां जहां वो अब तक गया था फिर वहाँ डैल आता है वो कहता है कि हम बारा बार तुम्हारे साथ ये दोहरा चुके हैं लेकिन तुम्हारे जितना strong mind मैंने आज तक किसी का नहीं देखा जब भी हम किसी निशकर्ष तक पहुँचने वाले होते हैं तुम्हें सब कुछ पता चल जाता है डाइना कहती है कि प्लीज बता दो मेरी बेटी कहा है डाइनी कहता है कि बारां बार में अगर तुम्हें पता नहीं चला तो तुम तेरवी बार के लिए त्यार हो जाओ क्योंकि मैं तो नहीं बताने वाला फिर वे उसे बेहोश करके वापी संदर ले जाते हैं वहाँ डाइना आती है और अपनी चिकनी चुपडी बाते करके उससे अपनी बेटी के बारे में पूछने की कोशिश करती है लेकिन डाइनी कहता है कि भाड में जाओ वे फिर से तेरवी बार ट्राई करते हैं सब कुछ एकदम पहले जैसा होने लगता है वही बेटी को अगवा करने वाली बाते उसके दिमाग में डाली जाती है फिर से वही सीन आते हैं जो हमें मुवी की शुरुआत में दिखाए गए थे सब कुछ एकदम वैसे का वैसा लेकिन इस बार डैनी बिल्कुल होश में था वो सब कुछ वैसा दोहराने का नाटक कर रहा था और जब उसे बैंक के बाहर डैल का पीछा करना था तो वो उसका पीछा ना करके वहां से वैन लेकर भाग जाता है फिर सब लोग उसका पीछा करने लगते हैं डैल कुछ आदमियों को लेकर हेलिकॉप्टर में बैठकर उसका पीछा करता है डैनी जंगल में बने हुए एक घर के अंदर जाता है जहां उसके मॉम डैड रहा करते थी उसने अपनी बेटी को वहीं पर चुबा रखा था डैनी के मॉम डैड के बारे में डैना को भी नहीं पता था भाई साब बन्दा हो तो ऐसा जो किसी को अपने राज नहीं पता था जब डैनी उस घर के अंदर जाता है तो वहां अपनी बेटी मिनी से मिलता है लेकिन इतने में डैल और उसकी टपू से ना वहां आ जाती है डैल के मॉम और डैड उसे कहते हैं कि ये प्राइवेट प्रोप्टी है कहां गुसे आ रहे हो डैना कहती है आप जो भी हो हमारे बीच में मत आये लेकिन डैल बाते करने के मूड में नहीं था और इशारा करके उन दोनों को मारने का होडर देता है उनके मरते ही डैनी बाहर आता है और कहता है कि क्या तुम वही औरत हो जिसको मैंने प्यार किया था क्या हमारी बेटी को भी यही चिखाना चाहती हो तब ही घर के अंदर से मीनी बाहर आती है डैना उससे मिलकर बहुत खुश होती है मीनी कहती है कि वापिस उधरने के लिए मुझे आप पर गर्व है मैं आपको इन सबसे आजाद कर रही हूँ फिर वो इशारा करती है और सबी एक दूसरे को शूट करने लगते हैं मीनी इन सबसे ज़्यादा पावरफुल थी डैल खड़ा खड़ा देखते ही रह जाता है दरसल ये मास्टर माइंड डैनी का ही प्लैन था वो अपने 13 ट्राइल के दुरान पूरी डिविजन को यहाँ पर लाना चाता था ताकि एक साथ सब को खतम किया जा सके और इसका ये प्लैन कामयब हो जाता है फिर वहाँ पर डैनी की असली मौम डैडाते हैं जो पहले वाले थे वो सब आँखों का दोखा था मीनी ने उस समय डैना को उसके ही मन के अंदर बांद कर बिठा दिया था ताकि वो किसी भी तरह की दखल अंदाजी ना कर सके मीनी ने अकेले ही पूरे डिविजन का सफाया कर दिया और ऐसा करने के लिए उसे घर के अंदर डैनी ने ही कहा था डैनी के मरते ही डैना भी उसके स्ट्रोंग हिप्नोटाईस से बाहर आ चुकी थी फिर डैनी, डैना मीनी और अपनी मॉम को लेकर हेलिकॉप्टर में बैट कर वहां से चला जाता है और उसके डैड वहीं पर रुख जाते है और बाद में हमें पता चलता है कि जो डैनी का डैड था वो तो अल्रेडी मर चुका था और जो उसके डैड की भेश में जिन्दा था वो डैल था दोस्तों इस मुवी में भर भर के सिस्पेंस दिखाया गया है और जिस तरह से मुवी की एंडिंग हुई है मुझे पूरा विश्वाश है कि इसका सेकंड पार्ट जरूर आएगा और जब भी इसका सेकंड पार्ट आया तो मैं आप लोगों के लिए उसे लेकर आऊँगा बस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और कुमेंट बोक्स में एक प्यारा सा कुमेंट छोड़ दीजिए